Hello everyone, welcome to Education Achievers. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आप सभी लोगों को पता है जैसा कि कि आपके UGC NET June वाले exam के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और 10 मई से 31 मई का आपका अप्लाई करने के डेट्स हैं। 10 मई से 31 मई तक आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और exam के डेट्स क्या हैं, 13 जून से और 22 जून तक आपका exam होने के चांसेस हैं, जैसा कि ऑफिशियल नोटिस में कहा गया है। तो अगर देखा जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 30 डेज़ आपके पास हैं, यानी वन मंथ के अप्रॉक्स आपके पास है। और किसी भी exam को क्वालिफाई करने के लिए जो लास्ट का वन मंथ होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, क्योंकि इसी मंथ में आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करनी होती है, इसी मंथ में आपको रिवाइज़ करना होता है, इसी मंथ में आपको सबसे ज़्यादा टेंशन होती है exam की। तो इसलिए वन मंथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है आपके exam को क्वालिफाई करने में। इस मंथ में अगर आपने अच्छे से अपनी तैयारी की, अच्छे से रिवीजन किया, कुछ चीज़ों को इग्नोर किया, कुछ चीज़ों को ज़्यादा जो है मेहनत से किया, तो आपके चांसेस बढ़ जाते हैं exam को क्वालिफाई करने के लिए। तो आज हम उन्हीं चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं कि कौन सी चीज़ें आपको करनी चाहिए और कौन सी चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं इन लास्ट के थर्टी डेज़ में जो आपको अवॉइड करनी चाहिए ताकि आपका पेपर बहुत अच्छा हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ है कि कुछ लोग क्या करते हैं कि पेपर वन को पूरी तरह से इग्नोर करते हैं। वो लोग सोचते हैं कि जो है टीचिंग एप्टीट्यूड हम लोग कर लेंगे कवर, हायर एजुकेशन भी हमें थोड़ा थोड़ा आता है, हम लोग कर लेंगे। पेपर टू को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, पेपर टू की अच्छे से तैयारी करते हैं, लेकिन पेपर वन को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते। उनको लगता है कि पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट के हमसे कुछ टॉपिक्स आते हैं और मैथ्स भी हमसे थोड़ा बहुत आता है तो हम निकाल लेंगे। लेकिन बहुत बच्चों के साथ ऐसा होता है कि वो पेपर टू में तो अच्छा स्कोर करते हैं, सेवेंटी तक अप्रॉक्स कर लेते हैं, लेकिन पेपर वन में उनका स्कोरिंग जो मार्क्स हैं, जो मतलब क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, वो भी उनके नहीं आ पाते। किस लिए? क्योंकि वो लोग पेपर वन को इग्नोर करते हैं। तो अगर आपको नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करना है तो आपको पेपर वन को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि पेपर वन आपके मार्क्स को बढ़ाने का काम करता है। पेपर वन में मोस्टली डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़, अगर आपका पेपर टू एजुकेशन है तो हायर एजुकेशन और रिसर्च ऐसी यूनिट हैं जो पेपर टू में भी आती हैं, पेपर वन में भी आती हैं, तो उसमें भी आपको फ़ायदा है। तीसरी चीज़ ये है कि पेपर वन में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो डायरेक्ट पूछे जाते हैं। जैसे कि मैथ्स के अगर कॉन्सेप्ट आपको आते हैं तो वहाँ एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन नहीं आएंगे, डायरेक्ट आएंगे। आप अपना जो कॉन्सेप्ट आपको आता है उसको वहाँ अप्लाई कीजिए, फॉर्मूला लगाइए, आपका आंसर आ जाएगा। ऐसे ही लॉजिकल रीजनिंग में होता है, अगर आपने अच्छे से समझा है तो वहाँ क्वेश्चन रखा हुआ होगा, आपको पढ़ना है, समझना है, आंसर देना है।
ठीक है। और out of the syllabus question भी बहुत कम आते हैं, ज़्यादातर जो आपने पढ़ा है सिलेबस से ही क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा डीआई की अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस की है तो डीआई भी नंबर अच्छे दिलवा देता है। तो पेपर वन में अगर आप स्कोर अच्छा कर जाते हैं तो बहुत चांसेस हैं कि आपके नेट के साथ साथ जेआरएफ भी हो जाए फर्स्ट ही अटैम्प्ट में। तो पेपर वन को इग्नोर बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपने पहले से नहीं किया है तो इस वन मंथ में आप पेपर वन को टाइम दे सकते हो, अपने अकॉर्डिंग टाइम निकालिए और पेपर वन को टाइम दीजिए, उसकी पीवाईक्यू की प्रैक्टिस कीजिए, रोज़ाना डीआई कीजिए एक उसके लिए, और आपका पेपर वन अच्छा होना ज़रूरी है अगर आप सच में क्वालिफाई करना चाहते हो। दूसरी चीज़ हम देखते हैं जो हमें नहीं करनी है कि हम जो है क्या करते हैं, हम ये सोचते हैं कि अगर आप लोगों ने पहले से ही तैयारी कर रखी है तो आपने थ्योरी सारी पढ़ी हुई है, आपने पीवाईक्यू की प्रैक्टिस भी बहुत की होगी, जो एक दो बार को पेपर दे चुके हैं वो लोग, और जो पहले से तैयारी कर रहे हैं वो लोग ये सोचते हैं कि हमने थ्योरी पढ़ ली है और पीवाईक्यू की प्रैक्टिस भी कर ली है, तो हम ऐसा करते हैं कि जो चीज़ हमारी छूट गई थी उसको कर लेते हैं, मतलब नए चैप्टर्स उठाने की कोशिश कोशिश करते हैं वो कि कुछ नया कर लेते हैं। मगर ऐसा आपको मैं कहूँगी कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप नए चैप्टर्स को, नई यूनिट्स को या नए टॉपिक्स को टाइम देते हो तो जो आपकी चीज़ें स्ट्रॉन्ग हैं वो कहीं ना कहीं रिवीजन से रह जाती हैं, और जब हम रिवाइज़ नहीं करते हैं तो हमसे आता हुआ क्वेश्चन भी गलत हो जाता है। तो आपकी जो चीज़ें स्ट्रॉन्ग हैं आप उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कीजिए, जो चीज़ें आपको आती हैं, जो आपने अच्छे से पढ़ा है उसको और अच्छे से रिवाइज़ कीजिए और अच्छे से पढ़िए, ताकि उससे अगर कोई क्वेश्चन आए तो गलत ना हो, इंस्टेड कि आप कुछ नया ट्राई करो। तो आपको जो आपने पढ़ रखा है उसको अच्छे से रिवाइज़ करना है, उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना है, उससे रिलेटेड कोई गलती नहीं करनी है exam में, वरना अफसोस होता है बहुत बाद में। तीसरी चीज़ होती है टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट हम दो तरीके से करते हैं। एक तो हम करते हैं exam से पहले, जैसे कि आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस कर रहे हो। एक हम करते हैं exam के दौरान, exam देते वक्त। तो दोनों ही हमें करना चाहिए। देखो टाइम मैनेजमेंट जब आप exam से पहले करते हो तो वो क्यों ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप जैसे आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस कर रहे हो, अगर आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट दे रहे हो तो वहाँ पर तो टाइमर चलता है, आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाती है, और मॉक टेस्ट सही होते हैं क्योंकि उसमें आपको आदत हो जाती है टाइम के अकॉर्डिंग चलकर आंसर देने की। लेकिन अगर आप पीवाईक्यू की प्रैक्टिस बुक से कर रहे हो या फिर किसी और सोर्स से कर रहे हो तो मैं कहूँगी कि आप अपना मोबाइल का टाइमर ऑन कर लीजिए और आप ये देखिए कि एक मिनट के अंदर, एक से डेढ़ मिनट के अंदर मुझे ये एक क्वेश्चन कवर करना है। इस तरीके से अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो पीवाईक्यू की टाइम मैनेजमेंट के साथ, तो बहुत चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपको exam में टाइम की दिक्कत नहीं होगी। Exam में आपको क्या करना है, जैसे आपने पहले अच्छे से टाइमर वगैरह लगाकर या फिर मॉक टेस्ट देकर अच्छे से टाइम मैनेजमेंट सीख लिया, उसकी प्रैक्टिस कर ली है, पीवाईक्यू बहुत अच्छे से प्रैक्टिस की है हमने, डेढ़ मिनट में हमारा पीवाईक्यू प्रैक्टिस हो जाता है या एमसीक्यू हो जाता है। अब exam के दौरान आपको क्या करना है, प्रैक्टिस तो आपकी हो गई है, exam के दौरान टाइम मैनेजमेंट इस तरह से भी करना है कि जब आपके सामने कोई क्वेश्चन आए, वो क्वेश्चन टफ है, आपको नहीं आता, तो आपको उस पर ज़्यादा अपने ईगो पर नहीं लेना है उस क्वेश्चन को। कई बार मैथ्स का या डीआई का कोई क्वेश्चन बच्चे ईगो पर ले लेते हैं कि नहीं मैं कर लूँगा, मुझसे आता है। उसको आप टाइम जितना दोगे आपका टाइम वेस्ट होगा। उससे अच्छा है कि आप उसको बाद के लिए छोड़ दो, आप कर लेना उसको, लेकिन बाद के लिए छोड़ दो, क्योंकि अभी बहुत सारे क्वेश्चन बाकी हैं और पेपर तीन तरीके से बनता है, मतलब ईजी, मॉडरेट और डिफ़िकल्ट, तीनों तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो कहीं ऐसा ना हो कि उन एक दो टफ क्वेश्चन के चक्कर में आपके जो आगे इतने सारे ईजी क्वेश्चन हैं जो आपके अच्छे से पढ़ के समझ कर आंसर देने में सही हो जाएंगे, वो आप गलत कर दो, क्योंकि बाद में कम टाइम बचेगा, आप जल्दी जल्दी करोगे तो जो ईजी क्वेश्चन है वो भी आप जल्दी में गलत कर दोगे। इसलिए एग्ज़ाम देते वक्त टाइम मैनेजमेंट की स्किल बहुत बहुत मैटर करती है कि आप अच्छे से टाइम मैनेजमेंट करके पेपर दे रहे हो, ठीक है। तो ऐसा ना हो कि एक या दो या तीन या चार टफ क्वेश्चन को सॉल्व करने के चक्कर में जो 40-50 आपके इजी क्वेश्चन हैं या मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन हैं वो गलत हो जाएं और आपका पेपर आते आते भी ख़राब हो जाए और बाद में अफसोस हो। तो टाइम मैनेजमेंट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चौथी जो चीज़ है जो हमें नहीं करनी है वो है रीडिंग ओनली थ्योरी। यानी कि कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि हमने पीवाई की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कर ली है, लास्ट टाइम पे हमें सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ लेनी चाहिए सारी और क्वेश्चन की प्रैक्टिस तो भाई हो गई जितनी होनी थी, लेकिन ऐसा नहीं करना है। आपको थ्योरी तो रिवाइज करनी ही है, उसके साथ साथ उस थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं। कोई आपने एक यूनिट पढ़ी, उसकी थ्योरी आपने रिवाइज कर ली, ठीक है, उसके बाद आप उस टॉपिक से रिलेटेड या उस यूनिट के प्रॉपर पीवाईक्यू भी प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप ऐसा करते हो तो एग्जाम में क्या होता है, अगर हम थ्योरी थ्योरी पढ़ के जा रहे हैं तो हमारे क्वेश्चन आता हुआ भी हम भूल जाते हैं कई बार, लेकिन हमने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की है तो हमें पता होगा कि इस टॉपिक से ऐसे ऐसे क्वेश्चन बने थे और ये क्वेश्चन आया था जो मैंने गलत किया था और इसका आंसर ये है। कई बार रिपीट भी हो जाते हैं क्वेश्चन। तो थ्योरी के साथ साथ आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। अगर आप एक दिन एक यूनिट को दे रहे हो रिवीजन का, तो आधा टाइम आप दीजिए उसकी थ्योरी के लिए और आधा टाइम आप दीजिए उसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए। ये दोनों चीज़ें आपको साथ में लेकर चलनी पड़ेंगी, तब आपका जो है वो टॉपिक मजबूत होगा, वो यूनिट जो है स्ट्रांग होगी। पांचवी चीज़ है कि spending more time on any one unit. जब हम रिवीजन करते हैं तो कई बार क्या होता है कि कोई लंबी यूनिट है वो बहुत ज़्यादा टाइम ले लेती है, तो सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि किसी एक यूनिट को बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करना है किसी एक यूनिट को रिवाइज़ करने में। मैं अगर आपको स्ट्रैटेजी बताऊं तो आपको क्या करना है कि जैसे कि आज तेरह तारीख है, तो कल से अगर आप अपना time table बनाएंगे तो इस तरह से बनाइए। आप एक तो आप एक महीने का ही time table इतने अच्छे से बनाइए कि चौदह तारीख और पंद्रह तारीख आपके पास बीस यूनिट हैं और आपके पास दिन कितने हैं, कम से कम तीस दिन हैं। तो इन बीस यूनिट को इन तीस दिनों में कैसे कवर करना है ये आप लोगों को सोचना है। तो आपको करना क्या है कि जैसे मैं बताती हूँ आपको, जैसे कि कल को फोर्टीन तारीख है, ठीक है, और उसके बाद क्या है फिफ्टीन। तो आप ये सोच लीजिए कि फोर्टीन और फिफ्टीन मुझे कौन सी यूनिट को देने हैं, पेपर टू के जैसे यूनिट वन को देने हैं, फिलॉसफी वाली यूनिट को।
उसी तरीके से जो सोलह तारीख है वो मुझे किसे देनी है, वो मुझे देनी है यूनिट वन, पेपर वन की, पेपर वन की यूनिट वन को देना है। ऐसे ही जो सत्रह तारीख है वो किसको देनी है मुझे, सत्रह तारीख देनी है हम मुझे यूनिट टू को, पेपर टू की यूनिट टू को। इस तरीके से आप अगर करेंगे तो आपका जो है कुछ भी मिस नहीं होगा, आपका कुछ भी रहेगा नहीं, ठीक है। तो इस तरह से आपको चलना है, टाइम अच्छे से देना है, प्रॉपर टाइम देना है एक यूनिट को, लेकिन time table के साथ देना है। आप एक महीने का जिस तरीके से मैंने बताया ऐसे पहले अपना पूरा चार्ट, अपना time table बना लीजिए और ये डिसाइड कर लीजिए कि कितने दिन आपको किस यूनिट को देने हैं। अगर कोई टफ यूनिट है तो आप दो दिन डिसाइड कर लीजिए, अगर कोई ईजी यूनिट है तो आप एक दिन डिसाइड कर लीजिए। ऐसे बांट दीजिए आपस में यूनिट को और दिनों को, तो आपका एक महीने में आपको खुद लगेगा कि हाँ मुझे कॉन्फिडेंस भी आएगा आपको, और आपको लगेगा कि हाँ भाई मेरा रिवीजन अच्छे से चल रहा है। लेकिन कई बार क्या होता है कि हम फॉलो नहीं कर पाते हैं, ये सच्चाई है कि हम time table फॉलो नहीं कर पाते हैं, तो उससे आपको घबराना नहीं है, थोड़ा ऊपर नीचे कर लेना है, उसको मैनेज कर लेना है। जैसे किसी दिन तबीयत ख़राब हो गई या कहीं शादी में जाना है तो घबराना नहीं है। अगर आपकी दस में से नौ यूनिट भी रिवाइज़ हो रही हैं तो अच्छे से कीजिए, ठीक है, मैनेज करके चलिए टाइम को, ऊपर नीचे होता है, सभी का होता है, मगर घबराना नहीं है, टेंशन नहीं लेनी है। सिक्स जो पॉइंट है वो है कि बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होता। अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी है तो ये मत सोचिए कि भाई मैं तो सब कुछ कर लूँगा, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है, क्योंकि अगर आप ओवर कॉन्फिडेंट हो गए तो आता हुआ क्वेश्चन आपका गलत होगा हंड्रेड परसेंट। और अगर आप सब कुछ अच्छे से कर रहे हो लेकिन फिर भी आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है तो भी प्रॉब्लम है। तो आपको दोनों चीज़ें बैलेंस करके चलनी है, ना तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट होना है, ना ही कॉन्फिडेंस को अपने कम रखना है। वहाँ पे बहुत मैनेज होना चाहिए, बैलेंस होनी चाहिए सारी चीज़ें, ठीक है। और सबसे आखिरी चीज़ क्या है कि fear of passing the exam, यानी आपको exam देते हुए ये नहीं सोचना है बिल्कुल भी कि मेरा exam क्वालिफाई होगा या नहीं होगा। अगर आपने ये सोचा तो आपकी परफॉर्मेंस पर असर पड़ेगा, पक्का असर पड़ेगा। आपको ये नहीं सोचना है, आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है और ये सोचना है कि मुझे तो जितना मैंने पढ़ा है, मुझे जितना आता है, मुझे उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन गलत नहीं करना है, मेरी तरफ से कोई गलती ना हो जो मैं बाद में पछताऊँ। Exam का रिज़ल्ट कैसा जाएगा, मैं क्वालिफाई करूँगा नहीं करूँगा, ये सब नहीं सोचना है। वहाँ पे जब आप exam दो तो ये सोचो कि मुझे अपना बेस्ट देना है, बाकी जो होगा ऊपर वाला जाने, बस ऐसा सोच लो, बस अपना हंड्रेड परसेंट दो, डरना नहीं है exam से। वहाँ जाकर exam हॉल में जाके बहुत लोग सोचते हैं भाई जितने बाकी लोग हैं वो भी आप ही की तरह डरे हुए हैं, वो भी आप ही की तरह तैयारी करके गए हैं, सबकी कंडीशन सेम होती है। तो ये नहीं सोचना ये बहुत ज़्यादा होशियार है या इनका बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, मेरा पढ़ा हुआ नहीं है। सब एक जैसे हैं, हम सब इंसान हैं और थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत डर सभी के अंदर होता है, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है। कॉन्फिडेंस के साथ exam देने जाना है, बिना exam के रिजल्ट की चिंता किए, और अच्छे से पेपर देना है। इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है और अगर इन चीज़ों को आप ध्यान में रख के अपनी तैयारी करते हो तो आपको बेनिफिट मिलेगा, पक्का मिलेगा।
अब हम देखते हैं कि रिवीजन किस तरह से करना चाहिए, यानी कि लास्ट के थर्टी डेज़ में हमारी रिवीजन की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए ताकि हमें अच्छे से याद रहे एग्ज़ाम में। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हमें अपनी एक यूनिट जैसे हमने रिवाइज़ की है, ठीक है, कोई सी भी यूनिट अगर हमने पूरी यूनिट रिवाइज़ की है, पूरी यूनिट को रिवाइज़ करने के बाद आपको क्या करना है कि जो एक यूनिट से रिलेटेड जो मैराथन है यूट्यूब पर, जो भी चैनल आप देखते हैं, जो भी चैनल आप प्रीफर करते हो, तो उस पर किसी भी यूनिट से रिलेटेड पूरी यूनिट की मैराथन जो है होती हैं। तो आप एक या डेढ़ घंटे की एक मैराथन होती है, तो यूनिट पूरी यूनिट को कवर करने के बाद आप उस मैराथन को देखिए। उससे क्या होगा कि आपकी यूनिट तो रिवाइज हो गई है, वो आपकी दोबारा से भी रिवाइज होगी और आपके जो पॉइंट्स रह गए हैं वो भी आपको पता चल जाएंगे कि ये ये पॉइंट मेरा रह गया था, वो भी कवर हो जाएगा। इस तरीके से अगर आप करते हैं तो आपका बहुत ज़्यादा मजबूत स्ट्रांग हो जाएगा वो यूनिट। पहले आपने खुद अपने नोट्स से रिवाइज़ किया जो आपने खुद बनाए, और नोट्स हमेशा हैंड रिटन होने चाहिए, खुद के बने हुए होने चाहिए। आप लोगों के बने हुए होंगे क्योंकि आप शुरू से तैयारी कर रहे हो, और जिनके नहीं बने हुए हैं तो उनको भी मैं यही बोलूँगी जो अभी तैयारी स्टार्ट की है कि आप लोग अपने खुद के नोट्स बनाइए। आपके खुद के नोट्स होंगे तो आपको रिवीजन में प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पर हम कॉन्सेप्ट मैप भी बनाते हैं, चार्ट्स की फॉर्म में भी बनाते हैं, डायग्राम, तो हमें याद रहता है। तो क्या करना है आपको, पूरी यूनिट रिवाइज करनी है और उसके बाद उससे रिलेटेड मैराथन देखनी है यूट्यूब पर, ठीक है, उससे आपका अच्छे से कवर हो जाएगा। और ये मैं पेपर टू एजुकेशन के लिए या पेपर टू आपका जो भी है उससे रिलेटेड बता रही हूँ, ठीक है। पेपर वन के लिए क्योंकि आप मैराथन देखेंगे तो पेपर वन की बहुत सारी मैराथन होती है, पेपर वन की एक एक यूनिट बहुत वाइड होती है, ठीक है। तो इसीलिए पेपर टू अगर आपका कोई भी है तो आप ये ट्रिक फॉलो कीजिए। दूसरी चीज़ है कि जैसा आपने यूनिट पूरा पढ़ लिया है उसके बाद आप पी वाई क्यू की प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए। पी वाई क्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई कराने में। पी वाई क्यू मतलब previous year questions. Previous year questions अगर आप अच्छे से अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं और टाइम मैनेजमेंट के साथ करते हैं तो आपका वो टॉपिक भी बहुत अच्छे से कवर हो जाता है और आपको ये भी आइडिया हो जाता है कि क्वेश्चंस किस तरह से बन सकते हैं इस यूनिट या इस टॉपिक से रिलेटेड। तो दो तीन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है पी वाई क्यू की प्रैक्टिस करते हुए। जब आप रिवाइज कर रहे हो, पढ़ लिया आपने, फिर पी वाई क्यू प्रैक्टिस कर रहे हो, तो आपको एक तो ये याद रखना है कि जो क्वेश्चन आपका बार बार गलत हो रहा है, जो भी ऐसे क्वेश्चंस हैं जो बार बार गलत हो रहे हैं, तो उनको आपको एक पेपर पर नोट करते जाना है या एक अपनी कॉपी पर नोट करते जाना है उन सारे क्वेश्चंस को। जो भी आपसे आपको लग रहा है कि ये मुझे याद नहीं रहेगा, ये मेरा बार बार रॉन्ग हो रहा है, उनको लिखते जाइए। जो टफ क्वेश्चंस हैं सारे ही यूनिट के एक बना लीजिए आप रजिस्टर, ओके। दूसरी चीज़, पी वाई क्यू की प्रैक्टिस करनी किस तरीके से है। अगर आप मॉक टेस्ट के ज़रिए पी वाई क्यू की प्रैक्टिस कर रहे हो तो वहाँ तो आपको टाइम मैनेजमेंट हो जाता है, एक से डेढ़ मिनट आपको एक क्वेश्चन को देना होता है, ठीक है, तो वो वहाँ पर टाइम मैनेजमेंट हो जाता है। दूसरा, अगर आप बुक से पी वाई क्यू की प्रैक्टिस कर रहे हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हो बुक से, तो मैं कहूँगी कि आप मोबाइल रखिए और उसमें टाइमर लगा के तब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप इस तरह से करते हो तो आपका आदत बन जाती है, आपकी हैबिट हो जाती है कि एक से डेढ़ मिनट में मुझे ये क्वेश्चन जो है सॉल्व कर लेना है, ज़्यादा टाइम नहीं देना है। तो इससे क्या होगा कि एग्ज़ाम में जब आप पेपर सॉल्व कर रहे होगे तो आपका टाइम मैनेजमेंट ठीक से होगा। आप पहले से ही उसको जो है आपकी हैबिट बन चुकी है, आप प्रैक्टिस कर चुके हो, तो वहाँ इतनी दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहला क्वेश्चन जो टफ है वो उतारना है और दूसरा टाइम देखते हुए पी वाई क्यू की प्रैक्टिस करनी है। एक से डेढ़ मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं देना है किसी भी क्वेश्चन को। तीसरी चीज़ है कि जो भी टॉपिक ऐसे हैं जो कि आपको रटने पड़ते हैं, मेमोराइज करने पड़ते हैं या जिसके बारे में आपको याद नहीं होता है, ठीक है, जैसे कि रिसर्च लोगों को टफ लगती है तो उसके जो फॉर्मूलाज हैं वो याद नहीं होते, तो आप एक चार्ट या एक ए फोर शीट लीजिए और उस पर सारे रिसर्च के फॉर्मूलाज को लिख लीजिए, क्योंकि रिसर्च के फॉर्मूलाज से क्वेश्चन आते हैं। अगर वहाँ कोई क्वेश्चन आता है, ईजी भी आते हैं, तो आप आराम से उस फॉर्मूले को अप्लाई करके उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, आपका गलत नहीं होगा। ऐसे ही एनपीसी है एक, इसके अलावा और भी बहुत से टॉपिक हो सकते हैं। एनपीसी मतलब normal probability curve. Normal probability curve से रिलेटेड बहुत सारी वैल्यूज़ हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हैं, तो आप क्या कीजिए, एक पेपर पे पूरा एनपीसी उतार लीजिए, बीच में एनपीसी का डायग्राम बना लीजिए नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व का, और उसके आसपास उससे रिलेटेड सारी चीज़ें लिख लीजिए। ये नोट्स को बनाने का तरीका होता है। ऐसे ही रिसर्च के फॉर्मूलाज, रिसर्च के आसपास जो फॉर्मूलाज हैं जैसे कि एनोवा है या फिर टी टेस्ट की वैल्यू है, टी टेस्ट का फॉर्मूला है, ये जो सारी चीज़ें हैं ये आप एक पेपर पर लिख लीजिए और उस पेपर को जहाँ पर भी आप बैठते हैं या जहाँ आपका ज़्यादा वक्त गुजरता है, जैसे किचन में या ऑफिस में आप जॉब करते हैं तो ऑफिस में है, नहीं तो आपकी स्टडी टेबल पर कहीं पर भी उसको चिपका लीजिए। तो ये चीज़ें मेमोराइज़ करने वाली होती हैं और आपको लास्ट तक याद रहती हैं। अगर आप पहले ही ये काम कर लेते हो तो आपको हाथों हाथ प्रॉब्लम नहीं होती, पहले से ही आपको अच्छे से माइंड में बैठ जाती हैं ये चीज़ें। तो ठीक है, इसके अलावा और भी टॉपिक हो सकते हैं, जैसे कि एन ई पी 2020 से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो आप एक या दो पेपर पे उतार लीजिए, बीच में एन ई पी 2020 लिख दीजिए और उसके आसपास ब्रांचेस बनाकर और उसके सारे पॉइंट्स लिख दीजिए, जैसे कि स्ट्रक्चर क्या है, five plus three plus three plus four है, ये लिख दिया। और एक साइड में क्या लिख दिया कि कितनी स्टेजेस हैं, फाउंडेशन, प्रिपरेटरी, मिडिल और सेकेंडरी, इस तरीके से। और इसके अलावा एच ई सी आई हैं तो उसके बारे में आप लिख दीजिए। तो एन ई पी 2020 है या और दूसरे टॉपिक्स हैं जो टफ हैं या बड़े हैं, तो एक चार्ट पेपर बनाइए और उस पर अच्छे से लिख लीजिए। इससे आपको जो टफ चीज़ें हैं वो भी आपको एक कॉन्फिडेंस देंगी कि हाँ भाई मुझे ये भी आता है, और आपको याद भी रहेंगी ज़्यादा वक्त तक। एग्ज़ाम में वो चार्ट ही आपको याद आएगा जो आपने बनाया है कॉन्सेप्ट मैप, ठीक है।
चौथी चीज़ क्या है कि practice one question on DI, यानी कि डीआई का एक क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करना है रोज़। डीआई के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको पता ही है कि आपको रेशो और प्रोपोर्शन की जानकारी होनी ज़रूरी है। इसके अलावा परसेंटेज की जानकारी होनी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो डीआई के क्वेश्चन अगर आप रोज़ सॉल्व करते हो, कई बार बहुत ईजी क्वेश्चन आ जाता है डीआई का। तो अगर आपको बेसिक बेसिक चीज़ें पता हैं, आपको परसेंटेज निकालना आता है, आपको रेशो की नॉलेज है, आपको प्रोपोर्शन की नॉलेज है, तो आपका डीआई हो जाएगा। और डीआई ऐसा होता है वो 10 मार्क्स आपके कहीं नहीं गए अगर आपका डीआई सही हो गया तो। तो अगर आप डीआई की रोज़ एक डीआई की प्रैक्टिस करते हो, कैसे भी रात में टाइम निकाल के या दोपहर में कभी भी, तो आपका 10 नंबर जो है पक्के हो जाते हैं। इसलिए मैंने कहा था कि पेपर वन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपको डायरेक्ट नंबर दिलवाता है। पेपर टू में बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, आउट ऑफ द सिलेबस भी आए थे इस बार काफ़ी क्वेश्चंस, लेकिन पेपर वन आपको बहुत ज़्यादा नंबर दिलवा सकता है अगर आप अच्छे से तैयारी करते हो तो, ठीक है। क्योंकि एज इट इज़ चीज़ें भी आती हैं इसमें, आपको सिर्फ जो आपने याद किया उसको आपको लगाना होता है वहाँ जाके, जो फॉर्मूलाज जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। इसके अलावा पांचवी चीज़ क्या हो सकती है कि आपको हायर एजुकेशन जैसे कमीशंस हैं, कमेटी हैं, या पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट के कुछ टॉपिक्स हैं, ठीक है, जैसे कि बहुत सारी कन्वेंशंस हैं, ठीक है, स्टॉकहोम डिक्लेरेशन वगैरह, या फिर एन ई पी 2020 से रिलेटेड जैसे कि मैंने अभी बताया, या फिर आई सी टी की बहुत सारी एब्रीविएशंस हैं, ठीक है। इससे रिलेटेड आप कॉन्सेप्ट मैप बनाइए। जैसे हायर एजुकेशन में आप ये लिखिए, पहले कौन सी कमीशन आई, फिर कौन सी कमीशन आई, उसके बाद कौन सी आई, सबकी डेट, उनके नाम और उसका दूसरा नाम। जैसे कि यशपाल कमेटी है, ठीक है, यशपाल कमेटी किसके लिए आई थी और उस कब आई थी, ठीक है। जैसे यशपाल कमेटी दो आई थी, एक 1993 में आई थी, एक 2009 में आई थी, एक स्कूल एजुकेशन के लिए आई थी, एक हायर एजुकेशन के लिए आई थी, ठीक है। उन दोनों की फिर टैगलाइन क्या क्या थी तो वो आपने लिख लिया, ठीक है। इसके अलावा जैसे जस्टिस वर्मा कमेटी है तो उसकी टैगलाइन क्या थी, वो किसके लिए आई थी, टीचर एजुकेशन के लिए। तो जो कमीशन है इंपॉर्टेंट और कमेटीज़ हैं उसको आप एक क्रोनोलॉजी में लिखिए कि पहले ये वाली आई थी, इसका ये नाम था और ये इन्होंने दी थी और इसका दूसरा नाम ये है, तो आप ये क्रोनोलॉजी में लिखिए एक। ऐसे ही पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट की जो कन्वेंशंस हैं वो भी आप क्रोनोलॉजी में लिखिए और उनके नाम भी लिखिए, किस लिए आई थी, फुल फॉर्म लिखिए। और उसी तरीके से जैसे आई आई सी टी के एब्रीविएशंस हैं उनके भी आप लिखिए। तो आप अगर इस तरह से कॉन्सेप्ट मैप बना के चलते हो तो जो पेपर वन है उसको करना बहुत ईजी हो जाता है। अगर लास्ट के टाइम पे भी अगर आप इतना कर लेते हो, जो भी आपने पढ़ा है, जो आप पहले पढ़ चुके हो या आप नई नया भी पढ़ रहे हो, तो आप इसी तरीके से बनाइए, कॉन्सेप्ट मैप बनाइए और कोशिश कीजिए कि कम से कम शब्दों में आप लिख सको। तो इससे क्या होगा कि आपका जो है ना एग्ज़ाम के टाइम पे वही चीज़ जो है आपको याद आती है, आपको दिमाग में रहती है वो चीज़, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। पेपर वन में बहुत ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कैसे करना है कैसे नहीं करना है, तो ये छोटी-छोटी चीज़ें अगर आप याद रखोगे और इसको फॉलो करोगे तो आपका पेपर वन भी अच्छा स्कोर दिला देगा आपको, ठीक है।
इस तरीके से कॉन्सेप्ट मैप आपको बनाने हैं, चार्ट पे, चार्ट या फिर ए फोर साइज़ के पेपर पे आप जो है बना सकते हो डायग्राम के फॉर्म में, या फिर अच्छे से हाईलाइट करके अच्छे अच्छे पेपर पेन का यूज़ करके। तो इस तरह से आप अपने अगर बनाते हो नोट्स तो रिवीजन में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये सारी कुछ चीज़ें थी जो रिवीजन के लिए आपको हेल्प करेंगी एग्ज़ाम में। अगर इस तरह से आप रिवीजन करते हो तो आपको जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, बहुत प्रॉब्लम नहीं आएगी और जल्दी भी हो जाएगा। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई, जैसे आपके तीस दिन बाकी हैं अब एग्ज़ाम के, तो इन तीस दिनों को आपको क्या करना है कि अच्छे से time table बनाना है अपना, अच्छे से time table बनाना है और उस time table को कोशिश करनी है कि आप फॉलो कर सको। आपको पूरा सिलेबस पूरा करना है, आपको पी वाई क्यू की प्रैक्टिस भी करनी है और आपको रेस्ट भी करना है साथ साथ में। रेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नींद पूरी लेनी है और बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेना है, ठीक है। इन तीस दिनों में बीस यूनिट आपको कवर करनी है, कैसे करनी है उसका आपको time table बनाना है। एक या दो दिन एक टफ यूनिट, दो दिन आप टफ टफ यूनिट को दे दीजिए, एक यूनिट आप इजी यूनिट को दे दीजिए, ऐसे आप डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। इन छोटी छोटी चीज़ों को आपको दिमाग में रखना है। अब सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है जो एग्ज़ाम से पहले आपको जाननी और करनी चाहिए कि ख़ुद पर भरोसा रखिए, ट्रस्ट योर सेल्फ, और अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। अपना आपको हंड्रेड परसेंट देना है, अपनी तरफ से कोई कमी नहीं करनी, जितना आप कर सकते हैं कीजिए और रिजल्ट की चिंता छोड़ दीजिए, यानी कि कर्म किए जाओ और फल की चिंता मत कर, जो होगा अच्छा होगा। अगर आपने अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट दिया है, आप खुद पर भरोसा करते हो, आपका पेपर कोई गारंटी है पूरी कि आपका पेपर क्लियर होगा। क्या सोचना है दिमाग में, ये बिलीव करना है अपने दिमाग में कि yes I can do it, मैं कर सकता हूँ। आपको ये अपने माइंड में रखना है कि भाई जब बाकी लोग कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकता, मैं भी कर सकता हूँ। मैंने जब अपना एग्ज़ाम दिया था, मैंने अपने पेपर, अपनी कॉपी के सबसे स्टार्टिंग में लिखा था कि मेरा NET and J R F hundred percent होगा। और मैं जब भी अपना रजिस्टर खोलती थी मुझे सबसे पहले वही दिखता था और मैं ये बिलीव करके चलती थी कि हाँ मैं करूँगी। और एक चीज़ और आपको ध्यान में रखनी है कि जैसा आपने डिसाइड किया है कि आपको आज एक यूनिट पूरी करनी है, तो आप कोशिश कीजिए, कोई मजबूरी आ जाए तो बात अलग है, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि उस यूनिट को उसी दिन आप कंप्लीट करके तभी सो, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो बात अलग है कि एक से दो दिन हो जाते हैं, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि जो आपने टारगेट आज के लिए डिसाइड किया है वो आज ही पूरा करके सो। ऐसा आप करोगे तो अगले दिन आपके दिमाग पे टेंशन नहीं होगी, बल्कि आपको कॉन्फिडेंस रहेगा कि मेरा कल का हो गया है, अब मुझे आगे बढ़ना है। इन कुछ चीज़ों को अगर आप दिमाग में रख के चलते हो आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। ये मेरी तरफ से कुछ पॉइंट्स थे जो आपको आई होप कि हेल्पफुल होंगे। इसी तरह की वीडियो आगे देखने के लिए आप लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को और शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.